Hello everyone, welcome to my channel. और आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी वाव का Hair Vanish. ये जो हेयर रिटार्डेंट आता है वुमेन के लिए, स्पेशली पिंक कलर, और इसमें तीन कलर आते हैं, blue for man, green for sensitive skin. Sensitive skin man की भी हो सकती है, वुमेन की भी हो सकती है, कोई भी यूज़ कर सकता है। तो आज मैं इस पर वीडियो बना रही हूँ, तो आज देखिए, तो let's start. तो जो ये Wow Skin Science है, ये काफ़ी लोगों ने इसको सुना हुआ है, बहुत पॉपुलर हो गया ये ब्रांड भी, और हर चीज़ है इनके पास, बेबी के प्रोडक्ट से लेकर एडल्ट के प्रोडक्ट्स तक हर चीज़। इन्होंने अब नया निकाला हुआ है ये वाव का hair vanish for women hair retardant application. इसे कैसे करना है और ये है क्या एक्चुअली, जब हम लोग वैक्सिंग कर लेते हैं और हम लोग क्रीम लगाते हैं हेयर रिमूवर वाली या रेज़र यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद जो बाल आते हैं वो फिर नॉर्मल ग्रोथ जो चलती रहती है, साइकिल जो है वो चलती है, तो उसको ये थोड़ा वीक करता है। जैसे बाल अगर बहुत ब्लैक आ रहे हैं तो वो ब्लैक नहीं आएंगे, धीरे धीरे उनकी ग्रोथ भी कम होगी और उनका जो ब्राउन होने लगेंगे बाल, और हल्के होंगे, बहुत पोकी से नहीं होंगे, ब्लैक नहीं होंगे और वो हार्ड नहीं होंगे, बहुत सॉफ्ट से होंगे। जैसे कि इस समय मुझे काफ़ी काफ़ी ख़त्म हो गई है ये, अब इसमें ज़्यादा है नहीं, यूज़ कर लिया मैंने इसे, और वैक्सिंग करने के बाद मैं इसे लगाई हूँ। और इसे कब तक लगाना है, जब तक आपकी ग्रोथ दिखने ना लगे। वैसे आप लगा रहे हैं तो लगाते ही रहिए, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें, क्योंकि आगे आप लगे कि अरे इसके ऊपर मॉइस्चराइज़र लगाना पड़ेगा या इसको कब तक लगाना है, क्योंकि ये चिपचिपी नहीं है, ग्रेसी सी नहीं है, ड्राई नहीं करेगी, ऑयली वालों को ऑयली नहीं लगेगी, ये बिल्कुल एब्जॉर्ब हो जाता है स्किन में, रूट में एकदम अच्छे से चला जाता है। आपको दो टाइम लगाना है इसको, जब भी आप हाथ मुंह अच्छे से धोएं, मुंह में तो लगाना ही नहीं है, हाथ पैर जब भी आप अच्छे से धोएं उसके बाद इसको लगाइए, और बहुत स्मूथ सा हाथ हो जाता है। कोई ऐसी फ्रेगरेंस नहीं है कि आप महकते रहेंगे या कपड़े महक जाएंगे, तो वैसा भी कुछ नहीं है। और ये बताता है कि हेल्प्स हेल्प करेगा, वीक करेगा उसके रूट को, डिले करेगा, धीरे धीरे डिले करेगा कि ग्रोथ डिले हो। लेकिन ये मत सोचिएगा कि एक ही ट्यूब लगाने के बाद हमारा सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा, हमें वैक्सीन की ज़रूरत नहीं है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। ये थोड़ा सा लॉन्ग पीरियड है और ऊपर से हर इंसान पर थोड़ा डिपेंड करता है कि उस पर ये वर्क जल्दी कर रहा है या लो कर रहा है या कर ही नहीं रहा है, ये भी हो सकता है। पर हाँ, मेरे में थोड़ा बहुत किया है, पर अभी तो एक ट्यूब ख़त्म होने वाली है, बिल्कुल ख़त्म नहीं हो गई है। और लाइट करेगा, और जैसे कि लाइट है, बहुत लाइट है, ब्लैक एकदम नहीं है, ब्राउन से हैं। आपको ये सबसे अच्छी बात है कि हर्बल है, आपको पैराफिन नहीं मिलेंगे और मिनरल ऑयल्स इसमें नहीं है। जो भी चीज़ें हैं सारी हर्बल्स हैं इसमें। ये हंड्रेड एम एल की है और आपको अमेज़ोन से, फ्लिपकार्ट से, नायका से, कहीं से भी ले सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। आ, मैंने इसको नायका से लिया था और ये फोर फोर्टी नाइन का है, हंड्रेड एम एल। आप इसमें कॉल भी कर सकते हैं, व्यूअर्स के ओपिनियन मैटर करते हैं उनको बहुत ज़्यादा। मिस कॉल दीजिए या उनके अकाउंट है Facebook में, Instagram में, वहाँ पर भी आप उनको मैसेज कर सकते हैं, उनसे जान सकते हैं पूरा प्रोसेस इसका कि जैसा इसमें लिखा है वैसा ही है या बस लिखा है और कुछ ख़ास नहीं है। आ, इसमें क्या क्या पड़ा है, प्यूरीफाइड वाटर है, सनफ्लावर ऑयल है, जोजोबा ऑयल है, पपाया, थोड़ी सी इसमें इसकी स्मेल भी वैसी आती है, जैसे एक हाथ में अगर लगाना है बहुत ज़्यादा नहीं लगता है, बाकी आपके ऊपर भी डिपेंड करता है जैसे। और उसके बाद आ, लगा लिया, ये देखिए अच्छे से इतने हाथ में बस मैंने एक ही ड्रॉप एक बार में बस <laughs> स्क्वीज़ की और देखिए निकल आया और आराम से लग गया। ये इसकी अच्छी बात है ना कि जैसे आप हम लोग अपना मॉइस्चराइज़र लगाते हैं वैसे जैसे एब्जॉर्ब हो जाता है वैसे ही ये भी है। थोड़ी सी आई थी स्मेल, उसके बाद अब ख़त्म हो गई <laughs> कोई स्मेल ऐसी ख़ास है नहीं इसमें। आ, ये मुझे बहुत अच्छा लगा। और सबसे बड़ी बात की बात कि आपके बजट में ही आएगा, ऐसा नहीं है कि बहुत महंगा है। एक बार तो सभी लोग ट्राई कर ही सकते हैं क्योंकि साढ़े चार सौ का है। ऑफ़र में आप देखते रहिए, जैसे ही ऑफ़र में मिलेगा तो आपको सस्ती मिल जाएगी। हंड्रेड एम एल ज़रूर है और छोटा है ये ज़रूर, लेकिन इतना भी छोटा नहीं है, ठीक ठाक है। और अभी काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। जब आपको ग्रोथ दिखने लगे तो फिर आप लगाना बंद भी कर सकते हैं या लगाते भी रह सकते हैं। मेरे ख्याल से तो मैंने बंद कर दिया था, जैसे ही ग्रोथ थोड़ी सी आ गई थी मैंने बंद कर दी। वैक्सिंग में तो वैसे भी जल्दी आते नहीं हैं और जो आते हैं वो हल्के रहते हैं, लेकिन मेरे हल्के थे लेकिन और हो गए हैं, मतलब कि एक ट्यूब लगभग ख़त्म होने वाली है, जस्ट ख़त्म होने वाली है। और मुझे थोड़ा सा ही फ़र्क आया, बहुत ख़ास तो नहीं आया, पर हाँ ये मैंने कहा ना जैसे कि लॉन्ग टर्म प्रोसेस है, ये एक दो ट्यूब से नहीं आने वाली है, तो इसको यूज़ करते रहना पड़ेगा। तो बहुत ज़्यादा इसमें कुछ और है भी नहीं बताने के लिए, सिर्फ इतना ही है। और I am sure कि आपको अच्छा लगा होगा ये वीडियो। अगर आपको लगा कि ये चीज़ बतानी रह गई है, कवर नहीं हो पाई है, तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको कमेंट पे बता दूंगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आपको अपडेट्स मिलते रहें जैसे ही मेरा नया वीडियो अपलोड हो। तो चलती हूँ मैं, आपको मिलूँगी अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।